आप आप अपर पीड़ेश वेह पाटीकल में लार्ज़ एम्टी स्पेसे होती हैं यानि एक molecule से दूसरे molecules में काफी distance होता है और जब भी हम इनी molecules पे pressure लगाएं तो वो molecules करीब आ जाते हैं और उनका volume कम हो जाता है तो सबसे पहले हैं अगर हम बात करें attractive forces की तो हमने आपको बताया कि solid में क्योंकि molecules tightly packed होते हैं तो उनमें attractive forces सबसे जादा होंगी लिकुड में थोड़ा सा gap होता है तो उसमें attractive forces थोड़ी सी कम होंगी और याद रखिये students कि gaseous state में attractive forces सबसे कम होती हैं अब impurities जो हैं वो less electro positive हैं तो वो move नहीं होंगी cathode की तरब लेकिन copper iron move कर जाएंगे cathode की तरब scattering of light, light का फैलाओ याद रखें कि solution में से अगर light पास करें तो वो scatter नहीं होती यानि फैलती नहीं है distribute नहीं होती अब shapes of periodic table को देखते हैं हमने देखा elements को increasing atomic number की बुनियाद पर periodic table में place किया जाता है और इनकी properties कुछ खास interval के बाद repeat होती है तो देखें आपके पास सबसे पहले solute लेते हैं gas, solvent, gas तो ये आपका gas, gas solution बन जाएगा और result आपका देखें, result stating solution ये किस पे होगा, state of resulting solution ये solvent पेपेंड करेगा आई सुनर्स, move करते हैं next topic की तरफ which is boiling point boiling point को हम define करते हैं देखें सुनर्स, boiling point को समझने के लिए एक बीकर में पानी लेते हैं और उनका vapor pressure increase उनलग जाएगा This is Abdullah, signing off from tutorial.pk Thank you